बच्चों, हम इंग्लिश की क्लास फोर्थ की रेनबो बुक का chapter number fourteen never lose hope का अगला भाग पढ़ने जा रहे हैं। अब तक हमने जाना कि इस चैप्टर में अनमोल, जो कि एक दस साल का लड़का है, वह अपने स्कूल की तरफ से इंटर स्कूल कंपटीशन में पार्टिसिपेट करने जा रहा है, लेकिन उसे कुछ घबराहट हो रही है। तभी वो एक चींटी को दीवार पर चढ़ते हुए देखता है और उस तभी कुछ सोचता है। अब जानते हैं आगे इस भाग में क्या होता है। He should try his best to achieve his goal. उसको अपना बेहतर प्रदर्शन करना चाहिए अपने लक्ष्य को पाने के लिए। From the next day onwards he started practicing more and more. अगले दिन से वह अभ्यास के लिए बहुत अधिक प्रयास करता है और शुरू कर देता है। In the final race he ran confidently and stood second among the ten participants. Final अंतिम दौड़ में वह पूरे आत्मविश्वास के साथ दौड़ा और दस प्रतिभागियों में द्वितीय स्थान को प्राप्त किया उसने। तो देखा आपने कि अपने आत्मविश्वास को बढ़ाए रखने से हम कोई भी कार्य करने में सफल हो सकते हैं। आपकी मदद के लिए यहाँ पर हिंदी अनुवाद भी दिया हुआ है, जिससे आप पढ़कर इस पाठ को और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। अब देखते हैं पाठ में आए हुए कुछ कठिन वर्ड्स के हिंदी मीनिंग। जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ है practice, P R A C T I C E, practice यानी अभ्यास करना। Final, F I N A L, final यानी अंतिम। Confidently, C O N F I D E N T L Y यानी आत्मविश्वास के साथ। अमंग यानी के मध्य, जैसे कि यहाँ पर आया दस प्रतिभागियों के मध्य बीच में। पार्टिसिपेंट प्रतिभागी होते हैं, P A R T I C I P A N T. साथ ही साथ आप लोगों के प्रयास के लिए एक अच्छी एक्टिविटी भी यहाँ पर दी हुई है, जैसे कि पिछले भागों में भी हम कुछ एक्टिविटीज़ करते आए हैं। तो यहाँ पर आप लोगों को अपने फेवरेट गेम या स्पोर्ट्स के बारे में पांच सेंटेंस लिखने हैं और आपकी हेल्प के लिए कुछ क्लूज़ दिए हुए हैं यहाँ पर, जैसे कि name of your favourite sport और गेम जो भी है, क्या वह इंडोर गेम या आउटडोर गेम है। इंडोर गेम यानी जो घर में बैठकर खेले जाते हैं, आउटडोर गेम यानी जिन्हें हम घर से बाहर खेलते हैं ग्राउंड में। जैसा भी आपको पसंद है वो आप लिख सकते हैं। How many players in played it, कितने प्लेयर्स इस गेम को खेलते हैं, कितने खिलाड़ी होते हैं इस गेम में। इट इज़ प्लेड विथ यानी इक्विपमेंट, क्या किसी खास चीज़ की मदद से खेला जाता है, जैसे क्रिकेट के लिए बैट होना ज़रूरी है, बैडमिंटन के लिए शटल कॉक, बास्केटबॉल के लिए बॉल, फुटबॉल के लिए फुटबॉल, हॉकी के लिए हॉकी स्टिक। तो जो भी आपका स्पोर्ट है उसमें हम क्या चीज़।